KKR ने IPL 2024 की ट्रॉफी जीत ली, यह तो सबको पता है, लेकिन इस टूर्नामेंट के खत्म होने के बाद खिलाड़ियों और टीमों पर जो पैसों की बारिश हुई, क्या आप इसके बारे में जानते हैं? जी हां, ना सिर्फ जीतने वाली टीम बल्कि हारने वाली टीम भी मालामाल हो गई। आइए इस वीडियो में पूरी डिटेल में जानते हैं कि किस खिलाड़ी को कितने पैसे मिले और किस टीम के हिस्से कितनी धनराशि गई। लेकिन वीडियो शुरू करें उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो KKR ने तीसरी बार टाइटल अपने नाम किया है। इससे पहले इस टीम ने साल 2012 और 2014 में भी टाइटल जीता था। वहीं Sunrisers Hyderabad को खिताबी मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा, लेकिन हार के बावजूद हैदराबाद को जो इनाम के रूप में राशि मिली उसे सुनकर आप चौंक जाएंगे। हारने वाली टीम को इतनी रकम मिली है जितनी कई प्रतिष्ठित cricket लीग में जीतने वाली टीम को भी नहीं मिलती है। आपको विनर्स और रनर अप्स की Prize Money बताएं उससे पहले कुछ खास विजेताओं की पूरी लिस्ट बताते हैं, जैसे ऑरेंज कैप और पर्पल कैप जीतने वाले खिलाड़ियों को कितनी धनराशि मिली। तो सबसे पहला नाम है IPL 2024 के orange cap winner Virat Kohli का। कोहली ने इस सीजन 15 मैचों में सबसे ज्यादा 741 रन बनाए, जिस वजह से उन्होंने यह खास कैप अपने नाम की। कोहली को Prize Money के तौर पर 10 लाख रुपए दिए गए। हालांकि फाइनल के दिन प्रेजेंटेशन के दौरान कोहली वहां मौजूद नहीं थे। ऐसे में KKR के कैप्टन Shreyas Iyer ने उनके बिहाफ पर Prize Money कलेक्ट की। दूसरा नाम है पर्पल कैप विजेता Harshal Patel का। हर्षल ने इस सीजन 14 मैचों में 24 विकेट झटके और IPL इतिहास में दूसरी बार पर्पल कैप अपने नाम की। इस कैप को जीतने पर हर्षल को भी 10 लाख रुपए दिए गए। ऑरेंज और पर्पल कैप के अलावा emerging player of the season, super striker of the season, ultimate fantasy player, most valuable player, most sixes of the season, most fours of the season और कैच ऑफ the season जीतने वाले खिलाड़ियों को भी 10-10 लाख रुपए दिए गए। इस सीजन का fair play award Sunrisers Hyderabad ने जीता और उन्हें भी इसके लिए 10 लाख रुपए दिए गए। वहीं राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद को इस सीजन का बेस्ट ग्राउंड चुना गया और इसके लिए ग्राउंड के मैनेजमेंट को 50 लाख रुपए की धनराशि दी गई। चलिए अब विनर्स और रनर अप्स यानी KKR और SRH को कितनी धनराशि दी गई यह भी जान लेते हैं। तो रनर अप्स SRH को 12.5 करोड़ रुपए की धनराशि दी गई। खास बात यह है कि ये पाकिस्तान सुपर लीग के विनर्स को मिलने वाली धनराशि से कई गुना ज्यादा है। आपको बता दें कि PSL के विजेता को 4.13 करोड़ रुपए दिए जाते हैं। खैर चलिए अब आपको बताते हैं IPL 2024 के चैंपियन यानी Kolkata Knight Riders को कितनी धनराशि दी गई। तो KKR को खिताब जीतने पर कुल 20 करोड़ रुपए दिए गए। यह Prize Money दुनिया के किसी भी लीग cricket में दी जाने वाली सबसे अधिक रकम है। इन सब के अलावा BCCI ने एक शानदार जेस्चर दिखाते हुए ग्राउंड्समैन और पिच क्यूरेटरों को भी 25-25 लाख रुपए की Prize Money दी। तो ये थी IPL 2024 की Prize Money को लेकर कुछ खास जानकारी। ऐसी अन्य वीडियोज के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।